कहानी की सुरुवात में हम एक आदमी को देखते हैं जो अपनी बेटी थेरस को अपनी ही एक बेहन के पास छोड़ने आया होता है दरसल उसकी वाइफ की डैथ हो चुकी होती है वहाँ से जाते वक्त वो अपनी बेहन को कुछ पैसे देता है और कहता है कि मैं जल्द ही वापस आऊंगा और अपनी बेटी को वापस ले जाऊंगा उसकी बेहन का नाम होता है मैडम री क्विन मैडम का एक बेटा भी था जिसका नाम था कैमिल और वो अक्सर बीमार ही रहता था अब मैडम का घर काफी चोटा था और घर में एक्स्टा रूम ना होने की वज़़से वो और कैमिल को एक साथ ही सुलाया करती थी और वहां अकसर थेरस अपने फादर की यादों में खोई रहती थी उसे उमीद होती है कि वो जल्द ही वापस आएंगे और उसे यहां से ले जाएंगे लेकिन उसकी यह उमीद लंबी होती जाती है और वो कभी भी वापस नहीं आत और ठैरत उसे फॉरं किस करने को कहती है लेकिन कैमिल उसके इरादों से अंजान होता है और उसे महसघाल पर केफ़ करता है इसके बाद थेरस कहती है कि ऐसे नहीं क्योंकि वो चाहती थी कि कैमिल उसके होटों को चूमे लेकिन तभी वहाँ मैडम आ जाती है और वो थेरस से कहती है कि तुम्हारे डैड अब इस दुनिया में नहीं रहे इसके कुछ दिनों बाद कैमिल को जौब मिल जाती है इसलिए अब वो सभी पैरेस सिफ्ट हो रहे है लेकिन वहाँ जाने से पहले मैडम थेरस से बताती है कि तुम्हारी शादी कैमिल से होने वाली है लेकिन अब थेरस के पास कोई भी रास्ता नहीं होता इसलिए उसे ना चाहती हुए भी शादी के लिए हाँ कहना पड़ता है और इसके बाद वो तीनों ही पैरेस पहुँच जाते है जहां कैमिल अपनी जौब में ही बिजी हो जाता है लेकिन थेरस इस शादी से जाना भी खुश नहीं होती उसे ऐसा महसूस होने लगता है कि शायद वो किसी जेल में बंद है कैमिल भी अपनी जौब में पूरा दिन बिजी रहता है और खुश ना रहते वे भी अपनी जिम्मेदारियों को निभाता है एक राज जब वो घर आता है तो थेरस उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी लेकिन कैमिल को तो इन सब में जाना भी दिल्चस्पी नहीं थी क्योंकि वो बच्पन से ही बिमार था अगले ही दिन कैमिल अपने बच्पन के दोस लौरेंट को घर लेकर आता है जो कैमिल के साथ ही उसके ऑफिस में काम करता है और मैडम भी लौरेंट को देखकर पहचान लेती है और वो से वहाँ देखकर बहुत खुश होती है लौरेंट एक आर्टिस्ट था जो पेंटिंग बनाने में माहिर था और जब ये सभी आपस में बाते कर रहे थे तो थेरस लौरेंट को एक टक निहार रही थी और वो उसे देखते ही उस पर फिदा हो जाती है लौरेंट भी इस बाद को नोटिस कर लेता है कि थेरस उसे देख रही है इसके बाद Camille Laurence से अपनी एक पेंटिंग बनवाता है और जब वो पेंटिंग बना रहा होता है तो Theris भी उनके पास ही वहाँ बैठी होती है लेकिन उसकी नजरें सरिफ Laurence पर ही टिकी होती है और पेंटिंग रेडी होने के बाद Camille को वो बहुत पसंद आती है तब ही Camille को जरूरी काम आ जाता है और वो वहाँ से चला आता है और अब Theris और Laurence उस कमरे में अकेले होते हैं Camille के वहाँ से जाते ही Laurence Theris से कहता है कि अपने कपड़े उतारो और Theris वो पहले से ही उसकी तरफ अट्रेक्ट थी और साथ ही वो Laurence से कहती है कि हमारे पस बहुत कम टाइम है और इसके बाद वो दोनों वहीं intimate होने लगते हैं और इसके बाद से ही इनका affair शुरू हो जाता है और इन्हें जब भी मौका मिलता है तो वो दोनों शुरू हो जाते हैं थेरस हमेंसे एक नया बहाना बनाती है और इस टोरूम छोड़ कर बेडरूम में चली आती है जहां Lauren उसका पहले से ही इंतजार करता था और वो दोनों अकसर ही intimate हुआ करते थे थेरस Lauren के प्यार में एकदम पागल हो जाती है उस रात कैमल बहुत हिमत जुटा कर थेरस के साथ intimate होता है लेकिन थेरस को उसे जरा भी सुकूर नहीं मिलता अगले ही दिन जब थेरस और Lauren अपना quality time बिता रहे होते हैं तब ही उस कमरे में मैडम आ जाती है और उन्हें आता देख Lauren थेरस के कपड़े में छुप जाता है थेरस भी बहाना बनाती है कि उसकी तबियर जारा ठीक नहीं है और यहां वो दोनों पकड़े जाने से बाल बाल बसते हैं इसके कुजिन बाद कैमल थेरस से कहता है कि हम गाउं वापस जा रहे हैं क्योंकि उसे भी अंदर ही अंदर ये एहसास होने लगा था कि थेरस शहर में आने के बाद से ही उससे दूर होती जा रही है लेकिन ये ख़बर सुनकर थेरस का दिल दहल जाता है क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो उसके प्यार का फूल जो पूरी तरह खिल चुका है वो धीरी धीरे मुर्जा जाएगा उसी राद थेरस ये बात जाकर लॉरेन को बताती है इस पर लॉरेन कहता है कि कैमल को हमारे रास्ते से हटाने का अब सिर्फ एक ही रास्ता है हमें उसे जान से मारना होगा लेकिन ये सुनते ही थेरस को डर लगने लगता है लेकिन लॉरेन उसे समझाते हुए कहता है कि जान तुम फिक्र मत करो हम उसे इस तरह मारेंगे कि वो एक एकसिरेंट लगेगा उस राद थेरस को नीन ही नहीं आ रही होती और उसके दिमाग में यही बात घूम रही होती है कि क्या ऐसा करना सही है या गलत लेकिन लॉरेन की महपत का उस पर ऐसा जुनून था कि वो अपने ही पती को मारने के लिए तयार हो जाती है अगले दिन वो तीनों ही एक पार्क में जाते हैं जहां केमिल घूमते घूमते ठक जाता है और वो थेरस की घूदी में हिस्सर रखकर सो जाता है लेकिन जब वो उड़ता है तो वो तीनों ही बोटिंग करने जाते हैं थेरस को अब पूरा यकीन होता है कि लॉरेंट कैमिल को मार देगा लेकिन वो इस फैसले पर अभी भी श्योर नहीं थी कि ऐसा करना सही है या गलत इसके बाद हम देखते हैं कि लॉरेंट थेरस को बजा कर किनारे तक लेकर आता है और वो दोनों वहां रोने का नाटक करने ल लग जाते हैं और बहुत ढूंडने के बाद उन्हें कैमिल की बॉड़ी मिल जाती है और अब उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाता है लेकिन मैडम को पूरा श्रक होता है कि उसके बेटे के साथ जरूर कुछ ना कुछ गलत हुआ है उसी राद थेरस और लॉरेंट इंटिम रहा हैं और वोसे उन्दि कोष और बिर्वल ही और ही सब्सक्राइए होती है कि उसे बृफ्ट को अपनी गलती बबस्तांवा होँने लगता है और साथी लॉरेंट का बी कुछ ऐसा ही शाल था वह दोनों ही बहुत डरे हुए होते हैं और वो आज की रात थेरस के साथ ही सोना चाहता था थेरस लॉरेंट से कहती है कि चलो हम कहीं भाग चलते हैं लेकिन लॉरेंट उसे मना कर देता है क्योंकि उसकी नजर कैमिल की दौलत पर होती है लेकिन थेरस कहती है कि कैमिल के सारी संपत्ती मैडम के नाम पर ही है इस पर लॉरेन कहता है कि तुम ड्रामा करो कि तुम्हें कैमिल की बहुत याद आ रही है और इसके बाद सही थेरस रोने का ड्रामा करने लगती है और उसके रोने की आवाद मैडम और उसके दोस सुन लेते हैं और वो मैडम को सलाह देते हैं कि आपको थेरस की शादी कर देनी चाहिए और अगर उसकी शादी हो जाएगी तो वो इस दिप को भूल जाएगी साथ ही वो उसे सलाह देते हैं कि थेरस के लिए लॉरेंस से बहतर कोई लड़का नहीं है और मेडम भी उनकी बात माल लेती है इसके बाद वो ये बाते थेरस और लॉरेंस को बताते हैं और वो दोनों फॉररन शादी के लिए मान जाते हैं शादी की रात लॉरेन बहुत खुश होता है और कहता है कि मुझे इस रात का सालों से इंतजार था लेकिन थेरस इस शादी से जरा भी खुश नहीं होती उसे इस बात का पस्तावा होने लगता है कि उसने अपने सुक के लिए अपने ही पती को मार दिया साथ ही वो मैडम का दुख भी नहीं देख पा रही थी अब वो लॉरेंट से पूछ ती है कि कैमिल की डेथ कैसे हुई थी इस पर लॉरेंट कहता है कि तुम वहाँ पर मौज़ूद थी लेकिन ठेरस कहती है कि मैंने तो अपने आँखें बंद कर ली थी क्या वो बहुत तडब कर मरा था इसके जवाब में लॉरेंट कहता है कि नहीं मैंनों से अराम से पाने में डाल दिया था इसके वाद उन दोनों में आपस में ही लडाई होने लगती है और अब ये दोनों भी अपनी लाइफ में जरा भी खुश नहीं होते ऐसे ही अब कई दिन बीच जाते हैं लेकिन मेंडम अभी तक अपने बेटे को नहीं भूल पाई थी एक दिन जब वो पार्क में बैठे हुए थे तो अचानक उन्हें अटेक आजाता है और वो भी पैरलाइज हो जाती है यहां लॉरेंट अब मेंडम को भी मार कर उनकी प्रॉपर्टी हडपना चाहता था लेकिन थेरस मेंडम को बचा रही थी तब ही एक दिन जब थेरस मेंडम को नहला रही होती है तब ही थेरस और लॉरेंट के बीच रड़ाई होने लगती है और वो दोनों ही एक दूसरे को कैविल की मौत का जिम्मेदार ठहराने लगते हैं और उनकी ये बाते मैडम सुन लेती है यहां लॉरेंट पॉजन खरीद लेता है क्योंकि वो मैडम और ठहरस दोनों को ही मारना चाहता था और यहां मैडम किसी तरह इंग से फर्ष पर सचाईल लिख देती है ये लिखा हुआ मैडम की एक दोस्ट देख लेती है और वो लोगों को बताने चाहती है लेकिन जैसे ही ये खबर ठहरस और लॉरेंट को लगती है वो फिर से एक हुजा दे हैं और वो दोनों ही मैडम को मारने का फैसला लेते हैं इसके बाद वो दोनों मैडम को लेकर एक नदी के किनार ही जाते हैं क्योंकि वो ऐसा दिखावा कर रहे होते हैं कि वो पिकनिक पर आये हैं लेकिन तभी दोनों अपना मैंड चेंज कर लेते हैं और सुसाइड करने का फैसला लेते हैं इसके बाद वो दोनों ही जहरेली ड्रिंक को पी लेते हैं और सुसाइड कर लेते हैं और वहाँ मैडम के दोस्त भी पहुंच जाते हैं और उन्हें वहाँ से ले जाते हैं इस मूवी में हम देखते हैं कि बुरे कर्मा के साथ हम कभी भी अपनी लाइफ में खुशियों के उम्मेद नहीं कर सकते और ऐसा है कुछ इन दोनों के साथ भी हुआ था और इसी के साथ हमारी आज की ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है